एक बार की बात है, मिराश पूर नाम का एक गाव था, वहापर बहुती कम लोग रहते थे, उन लोगों के गाव के लोग हमेशा कहते थे कि उन लोगों की काव की जो जंगल है, वो बहुती सापी थे, एक बार जो जंगल में जाता था, वो कभी भी जिन्दा वापस नहीं लो थे असल में उन लोगों की जंगल में एक शूरेल थी एक दिन राजु नाम का एक लर्का राट को उन लोगों की गाउ के बस्टॉप में बस से उत्रा था कोई ना डिखने के वज़े से वो गाउ की तरफ चल परा और जाते जाते उसे वो जंगल नजार आया और वापर ओ सूरेल से उसका सामना ओ गया सूरेल को ढेकर राजु का तो पसिनाई शुट गया वो बोला कौन ओ डूम तब सूरेल बोला मैं आज तूम को नहीं सोड़ूगा तब राजु उसको बोल रहा था कि मुझे सोड़ो प्लीज प्लीज मुझे जाने डो यहाँ से काम करना परेगा तब प्राजु बोला क्या काम तब सूरेल बोला सूनो अच्छे दो साल पहले मैं भी जिन्दा था और मेरा पटी हमेशा मुझे दैश की कारण मारता था सूनो तुम अपने माई के जाके मेरे लिए दैश लेके आओ आप तो जानते हैं कि हमारी घर में कितनी परिशानी सल रही है ते पटी से जुबान ला रहता है तू रूप अभी तुझे में सबक सिखाता हूँ इस तरह से उसने मुझे मार दाना अब तुम्हें एक काम करना परेगा किसी भी तरह से उसे मेरे पास लाना होगा क्योंकि गाओ में एक मंदिर है जिसकी बज़े से मैं वहा नहीं जा पाऊंगा ये बोलके सुरेल भी वहाँ से चला जाता है राजू भी दर दर के गाओ की तरफ चला गया और वो सोचने लगा कि अब क्या करो वो गाओ पौज गया अब मैं क्या करो सुरेल की बात तो मनना ही परेगा वरना वो मुझे नहीं सोरेगा उस दिन राजू काओ के एक खर के बाहर सो गया सुबह होते ही राजू को सुरेल का पती दिखाए डिया और वो उसके पास गया वो सुरेल की पती को गुलाया और कहने लगा कि जंगल में एक पैसे का बेगे चलो लेके आते फिर ओडोना जंगल की तरफ सलने लगा सुरेल का पती भी ललसी था इसलिए ओभी सला गया राजू के साथ और सुरेल उस पक जंगल में सो रहा था फिर राजू जाकर जंगल में सुरेल को गुलाने लगा कि मैं उसे ले आया सुरेल का भी तब नीन खुल गया सुरेल तब जोर जोर से हसने लगा और कहने लगा कि आज में भी मैं अपना बडला ले लूँगा जिस तरह से तुम ने मुझे मारा था और इसके बाद सुरेल ने भी अपने पटी को मार दाला इसके बाद शूरेल ने राजू को ठेंक्यू कहा और वाजे सला गया राजू भी अपने घर की तरफ सला गया इस तरह से राजू ने शूरेल की मा डट की इस तरह की और वीडियो के लिए हमारे सेनल को लाइप, सब्सक्राइब और वीडियो को सेयर कर दिए